प्रेंट्स वेलकम टू सलीम की गली और आज दोस्तो ये वीडियो भी सब्सक्राइबर की रिक्वेस्ट पर है और दोस्तो जिनों ने मुझे कमेंट करके इस वीडियो के लिए रिक्वेस्ट किया था उनके कमेंट का मैंने स्क्रीन सॉट लेकर रखा था लेकिन वो किसी मेरे पास अब नहीं है वो डिलेट हो चुका है इसलिए वो कमेंट मैं आपको दिखाने ही पाया हूँ उसके लिए मैं दिल से माफी चाहता हूँ लेकिन उन्होंने मुझे क्या का था ये मैं आपको बता देता हूँ और उनका कहना ये था कि जब भी मैं लॉंग ड्राइब कर जाता है कभी कभी ब्रेक पैडल पे से या एक्सिलेटर पैडल पे से उनी की प्रॉब्लम सॉल्फ करने के लिए आज मैं अपनी गाड़ी के अंदर एंटी स्लिप पैडल कवर को इंस्टॉल करके दिखाऊंगा और साथ मैं उसकी अन्बॉक्सिंग भी करूँगा उसका पैसे प्रिव्यू भी दूँगा आपको के इसको लगाना चाहिए अपनी गाड़ी के अंदर और लगाने के बाद इसको क्या-क्या नुकसान होंगे और क्या-क्या इसके फायदे होंगे और गाड़ी देखने में कैसी लगेगी और यह मैंने कहां से पर्चेस किया है और लिए आपको थोड़ा वेट करना पड़ सकता है मैं सभी के कमेंट पे वीडियो जरूर बनाऊंगा आप सिर्फ अपना कमेंट करके छोड़ दे और दोस्तों वीडियो सुरू करने से पहले एक चोटी सी रिक्वेस्ट है अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आयो तो चैनल इसको पैकिट से मैं बाहर निकाल कर आपको दिखा देता हूँ तो मैंने पैकिट को पहले ही काटा हुआ था और इसके अंदर ये एक और रैप निकलता है तो इसको भी मैं यहां से खोल लेता हूँ और दोस्तों देख सकते हो इसके अंदर हमें कुछ इस तरीके का यह पैक आया गया है लेकिन दोस्तों आपको यहां पर इसको देखकर कुछ समझ नहीं आने वाला है तो इसे देखने की आपको कोई जरुवत नहीं है क्योंकि वीडियो में मैं आपको पूरा बताऊंगा कैसे फिट करना है तो दोस्तों इस पैकेट के अंदर से भी इसे निकाल लेते हैं और साथ ही में इसकी जो पत्या होती है वो मिलती है यह सारी चीज हमें इसको इंस्टॉल करने में काम आने वाली है और इसके अंदर अलग-अलग टाइप के नट बोल्ट है तो वो भी मैं आपको समझाऊंगा कैसे आपको इंस्टॉल करना है तो फिलाल जो है दोस्तों अंदर red color के paint की काफी modification की हुई है जो लोग मेरी वीडियो देखते हैं वो अच्छे से जानते होंगे मैंने क्या क्या modification करें red color में और दोस्तों अब बात कर लेते हैं इसकी build quality की तो यहाँ पर इसमें जो material है इसका वो एक plastic material है जो के काफी मजबूत दिया गया है और दोस्तों यहाँ पर यह red और black color की जो आप देख रहे हो यह हमें यहाँ पर rubber की इसके अंदर material मिल जाता है तो इससे काफी grip मिल जाती है और दोस्तों जो इसका design यह देख रहे हैं पांच इसके अंदर hole है उससे भी हमें काफी grip यहाँ पर मिल जाती है ठीक है और यहाँ पीछे से देख सकते हो यह पूरा plastic का है लेकिन यह मजबूत वाला plastic इसमें दिया गया है और इसके साथ ही यहाँ पर red black के combination के साथ आपको chrome finish भी देखने को मिल जाती है और दोस्तों इसकी quality के बारे में मैं अपने opinion से कहूंगा तो इसकी average quality है मतलब ना जादा बढ़िया है ना जादा घटिया है ठीक है और दोस्तों यह दोनों जो paddle है यह आप कोई सा भी किसी में भी लगा सकते हो दोनों same है इसमें कोई फरक नहीं है ठीक है और इसके बाद हम यह चोटी वाली पत्ती जो इसमें दी गई है हमें इनको भी एक एक करके यहाँ पर अलग कर लेते हैं तो इसमें यहाँ पर हमें यह 8 पत्तिया दी गई है चोटी वाली जो के थोड़ी अलग से safe की है और जो बड़ी वाली पत्य है वो flat save किया ठीक है दोस्तो तो यहाँ पर मैंने वो अलग-अलग कर लिए और दोस्तों अब यह वाले जो बड़े वाले screw है इनको भी यहाँ पर अलग कर लेता हूं और दोस्तों यहाँ पर nut जो हमें मिलते हैं वो 12 nut मिलते हैं जो के सभी screw में लग जाएंगे तो दोस्तों इनको अलग करने की आपको ज़रुवत नहीं है यह आप कोई सभी किसी में भी लगा सकते हो और दोस्तों अब जल्दी से जो हम इसको कर लेते हैं अपने पैडल के अंदर install तो मैं आपको बता देता हूँ यह पत्तिय और screw इनके अंदर कैसे लगानी है तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपको एक ही पैडल में screw और पत्तिय लगा कर दिखाऊंगा क्योंकि दूसरे वाला पैडल जो है वो सेम है उसमें आप fitting ऐसे ही कर सकते हो जैसे के मैं इसमें करके दिखाऊंगा और दोस्तों जो हमारा accelerator वाला जो पैडल है उसकी fitting मैं आपको अलग से दिखा दूँगा तो दोस्तों इस वाले पैडल के अंदर दो होल आपको उपर की side मिलेंगे और दो होल नीचे की side मिलेंगे तो यहाँ पर इसमें बड़े वाले जो screw मिले हैं हमें वो वाले एक एक करके चारो होल के अंदर आपको बड़े वाले screw डाल देने हैं उसके बाद इसको ऐसे पलटके और यहाँ पर हमें पत्ती डालनी है इसके अंदर छोटी वाली तो दोस्तों मैं यहाँपर आपको जूम करके दिखा देता हूं पत्ति को आपको ऐसे डालना है जो इसका गड़े वाला हिस्सा है मतलब जो अलक सा सेव है ये उपर की साईड र इसको बाकी लूजी छोड़ देना है और एक एक करके चारो इसक्रू के अंदर आपको ये नट डाल देने हैं और दोस्तों यहाँ पर मैंने चारो स्क्रू में नट लगा दिया है और देख सकते हूं यहाँ पर हमारी पत्या ये लूज पड़ी है लेकिन इससक्रू से बाहर निकल लिया है और दोस्तो इस पत्ती का सेव भी आप ध्यान से देख लेना जो इसका गहराई वाला इससा है वो आपको उपर की साइड रखना है यानि के जिधर नट लगे हुए है उधर की साइड रखना है और दोस्तो इसी तरीके से आपको ये वाला पैडल भी तयार कर ल ने हैं और दोस्तों अब आते हैं हमारा जो यह वाली जो फ्लैट पत्या है ये और छोटे वाले स्क्रू ये कैसे लगाने हैं तो दोस्तों एक्सिलेटर पैडल को मैं यहाँ पर उठा लेता हूँ और इसमें उपर की साइड यहाँ पर आपको पांच होल देखने को मिलेगे और एक होल यहाँ पर मिलेगा साइड पर और यह वाले पांच हो जो होल दिये गए हैं इन में से कौन से होल के अंदर आपको स्क्रू लगाना है वो मैं आपको आगे बताऊंगा लेकिन उससे पहले इसके अंदर एक होल और है जो के आपको यहाँ पर नीचे की साइड तो दोस्तो आप जल्दी से इसके अंदर कर लेते हैं आपने स्क्रू और इस पत्ति को फिट तो यहाँ पर सिंपिली पत्ति को लगाना है और उपर की साइड से आपको स्क्रू को डालना है ठीक है और नीचे की साइड यहाँ पर आपको वैसे ही नट लगा देना है ठीक है हमें सबसे उपर वाला जो होल है उसके अंदर स्क्रू को डालना है और यहाँ पर पत्ती रखने है और नट लगा देना है और दोस्तो जो इसके बाद हमें आखरी वाला है वो इसके बगल वाला जो होल है उसके अंदर लगा देना है तो यहाँ पर देख सकते हैं उपर की साइट दो स्क्रू लगे हैं और एक स्क्रू यहाँ पर और एक इस रवड के नीचे लगा है ठीक है दोस्तो तो कुछ इस तरीके से यह वाला पैडल हमारा तयार हो जाता है और दोस्तो आप बात कर लेते हैं इसको यहाँ पर install करने की तो brake और clutch का जो pedal है इसमें install करने का तरीका सेम है तो यहाँ पर मैं आपको शिरिफ एक ही करके दिखाऊंगा तो दूसरा वाला आपको सेम वैसे ही कर लेना होगा तो इसको simply clutch pedal के उपर रखेंगे कुछ इस तरीके स और रखने के बाद दोस्तो इसकी पत्तियों को set करेंगे तो पत्ति को कैसे set करना है वैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ तो जो हमारा brake pedal है यहाँ पर उसके निचे यह अपर यह ब्रेक पैल की रबर्ड है और अब इसको मैं अच्छे से tight कर देता हूँ तो दोस्तों यहाँ पर आपको पूरे अच्छे से इसको tight करना है यह नहीं सोचना है कि यह tight करने से plastic crack हो जाएगा तो plastic की quality काफी ठीक ठाक है तो इसको पूरी अच्छी तरह से आपको 4 screw को tight कर लेना है और दोस्तों यहाँ पर मैंने इसको पूरा अच्छे से tight कर लिया है और इसकी पत्ती की जो position मैंने रखी है वो भी मैं आपको नीचे से दिखा देता हूँ यह देख सकते हो दोस्तों इसकी पत्ती की position मैंने किस तरीके से रखी है तो यहाँ पर देख सकते हो यह दोनों पत्ती आमने सामने ऐसे है और यह हमारा जो break पैडल है या clutch पैडल है उसको यह अच्छे से यहाँ पर पकड़ लिया है इन पत्तियों ने और जो उपर वाली पत्ती है वो मैंने थोड़ी cross करके लगाई है यानि के पूरी मजबूती से हमारा यह clutch पैडल इसने पकड़ लिया है तो दोस्तों देख सकते हो यहाँ पर मैंने दोनों पैडल को लगा दिया है दूसरे पैडल को भी आपको सेम इसी तरीके से लगाना है जैसे मैंने आपको पहला एक पैडल लगा कर दिखाया है और दोस्तों अब बात कर लेते हमार एकसिलेटर वाले पैडल की तो यह वाला पैडल हमारा ऐसे फिट नहीं होगा दोस्तों उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा यह वाली रबर को हमें बाहर निकालना पड़ेगा एकसिलेटर पैडल की जो रबर है इसको बाहर निकालना पड़ेगा तो उसके लिए हमें क् के बीच में थोड़ा सा gap होता है उसके अंदर आपको screwdriver को डालना है जैसे के मैं आपको यहाँ पर करके दिखा रहा हूँ आपको सेम ऐसे ही करना है और screwdriver को जब उस gap के अंदर आप डाल दोगे तो इसको क्या करना है screwdriver से ऐसे pull करना है इसको rubber को उपर की side क्योंकि दोस्तों इस rubber के अंदर lock लगे होते हैं जो के हमारी road को road में जाके fit हो जाते हैं यह देख सकते हो दोस्तों यह दो lock होते हैं जो के हमारे road में fit रहते हैं और दोस्तों इस rubber को निकालने के बाद आपको क्या करना है यह जो हमारा निचला हिस्सा है इसका जहाँ पर यह होल देख रहे हो आप इस रबड के अंदर उसको क्या करना है आपको यहाँ पर नीचे की साइड रखना है इस पैडल के ठीक है और दोस्तों इसके अंदर जितनी भी पत्या लगी है उनको क्या करना है आपको हाथ से मोड क के ऐसे कुछ सेफ बना लेना है ताकि इसके उपर रवड के उपर हमारी ये वाली पती आ जाए तो ये वाली पती इजली हाथ से मुड़ जाएगी और मुड़ने के बाद इसके उपर ऐसे रख देना है इसको और उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है ये वाला स्कूरू अपने स्कूरू ड्राइवर से टाइट कर देना है ठीक है दोस्तो और ऐसे ही यह दूसरे वाला भी कर लेना है और इसके बाद आपको क्या करना है एक प्लास लेना है उससे नट को पकड़ना है और उसके बाद जो है स्कूरू ड्राइवर से इसको अच्छे से टाइट करना ह ठीक है दोस्तो तो यहाँ पर मैं सारे nut को ही ऐसे ही tight करूँगा और अब इसके बाद दोस्तो ये वाली दोनों पत्तियों को tight करना है तो इसको रखने का तरीका भी मैं आपको बता देता हूँ तो एक पत्ती को हमने ऐसे रखना है और दूसरी पत्ती को इसके उपर से cross करके यानि के दोनों का इनका cross बना देना है और इसके दोनों screw को अच्छे से tight कर लेना है और यहाँ पर दोस्तों मेरा ये वाला pedal भी अच्छे से तयार हो चुका है और अब बात कर लेते हैं इसको लगाने की और दोस्तों अब बात कर लेते हैं इसके use की तो यहाँ पर use करने में ये काफी ठीक मैसूस हो रहा है सुरू सुरू में थोड़ा अजीब लग सकता है लेकिन यहाँ पर देखने में भी गाड़ी में लुक अच्छा आ गया है और use करने में भी ठीक था गया और दोस्तों अगर आप मुझसे डारेक्ट बात करना चाते हैं तो मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो करके वहाँ पर मुझे मैसिज कर सकते हैं मेरे इंस्टाग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा तो दोस्तों आपको कैसा लगा ये एंटी स्लिप पैडल कवर तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं तो आज की वीडियो में फिलाल इतना ही अगली वीडियो आने तक के लिए बाई दोस्तों